पाठ नौ, क्रिया और काल, verb and tense. करण लिख रहा है। गीता खाना खा रही है। गाय चर रही है। अजय सो रहा है। चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों में लिख रहा है, खा रही है, चर रही है और सो रहा है। शब्द किसी कार्य को करने अथवा होने का बोध करा रहे हैं। यदि वाक्य से इन्हें हटा दें तो वाक्य का अर्थ स्पष्ट नहीं होगा। ये शब्द क्रिया पद कहलाते हैं। क्रिया, verb. जिन शब्दों से किसी कार्य के करने या होने का बोध होता है, उन्हें क्रिया कहते हैं। जैसे कुत्ता भौंक रहा है, बच्चे खेल रहे हैं। धातु, रूट। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं, जैसे पढ़, जा, लिख, चर आदि। क्रिया के भेद, काइंड्स ऑफ verb. क्रिया के दो भेद होते हैं। क, अकर्मक क्रिया, इंट्रांसिटिव verb. जिन क्रियाओं की व्यापार कार्य का फल कर्ता पर पड़ता है तथा कर्म नहीं रहता, उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे अ, राकेश उठता है, ब, रमेश जाता है। ख, सकर्मक क्रिया, ट्रांसिटिव verb. जिन क्रियाओं के व्यापार कार्य का फल कर्ता पर न पड़कर कर्म पर पड़ता है, उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे अ, अशोक साइकिल चलाता है, ब, वंदना सितार बजाती है। विशेष, कभी-कभी सकर्मक क्रिया के साथ दो कर्म होते हैं, उन्हें द्विकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे पिता ने पुत्र को आशीर्वाद दिया। काल, tense. काल क्रिया का रूपांतर है जो कार्य के होने के समय का बोध कराता है। काल तीन प्रकार के होते हैं। काल, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्यत काल। एक, वर्तमान काल, प्रेजेंट tense. बारिश हो रही है, लता रस्सी कूद रही है। चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों में रेखांकित शब्दों से पता चलता है कि कार्य हो रहा है। अतः क्रिया के जिस रूप से कार्य के वर्तमान समय में होने का पता चलता है, उसे वर्तमान काल कहते हैं।
दो, भूतकाल past tense. पेड़ से आम गिरा। राधा ने पत्र लिखा। चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों में रेखांकित शब्दों से पता चलता है कि कार्य हो चुका है। अतः क्रिया के जिस रूप से कार्य के पूरे होने का पता चलता है, उसे भूतकाल कहते हैं। तीन, भविष्यकाल फ्यूचर Tense. माँ बाजार जाएगी, किसान खेत जोतेगा। चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों में रेखांकित शब्दों से पता चलता है कि कार्य आने वाले समय में पूरा होगा। अतः क्रिया के जिस रूप से कार्य का आने वाले समय में पूरा होने का पता चले, उसे भविष्यकाल कहते हैं।